Hello everyone, welcome back Saddam Khan physical education classes के ऊपर। और आज हम बात करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर जो कि हमारे एनाटॉमी से संबंधित है, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे contractile process sliding filament theory. Number one हम ये पढ़ेंगे। नंबर टू पे हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन ऑफ मसल्स। उसके बाद नंबर थ्री पे हम पढ़ेंगे effect on exercise in muscles. फिर नंबर फोर पे हम पढ़ेंगे muscular function group action of muscles. ये चारों टॉपिक हमारे बीपीएड और एमपीएड में दिए हुए हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, इनको हम अच्छे से आसान शब्दों में यहाँ पर समझेंगे। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर समझेंगे Sliding Filament Theory क्या है, उसको समझेंगे। ठीक है, इस सिद्धांत को 1965 में एच ई हक्सले अमेरिका ने दिया था या तैयार किया था। ठीक है, सबसे पहले जान लेते हैं कि Sliding Filament Theory को 1965 में किसने तैयार किया था? एच ई हक्सले ने तैयार किया था। ठीक है, जिसमें शोध करने के पश्चात स्वीकार किया गया कि मांसपेशी संकुचन स्लाइडिंग फिलामेंट पर आधारित है। जो मांसपेशी संकुचन है, मतलब मस्कुलर जो जब कॉन्ट्रेक्शन होता है, मसल जब कॉन्ट्रैक्ट होती है, एक दूसरे से मूवमेंट करती है, तो वो किस पे आधारित है? हमारा स्लाइडिंग फिलामेंट के ऊपर आधारित है। अब आगे हम देखेंगे प्रोसेस ऑफ मस्कुलर कॉन्ट्रेक्शन, कि किस तरह से प्रोसेस है जब एक मस्कुलर कॉन्ट्रैक्ट होती है, ठीक है, कॉन्ट्रेक्शन करती है, तो उसका प्रोसेस क्या है उसको देखते हैं। तो हम यहाँ प्रोसेस में पांच चीज़ों को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसके अंदर रेस्ट, फिर हम पढ़ेंगे कपलिंग और एक्सिटेशन, ठीक है, तीसरा हम पढ़ेंगे कॉन्ट्रेक्शन, चौथा पढ़ेंगे हम रिचार्जिंग और पांचवा पढ़ेंगे हम रिलैक्सेशन। ये पांच फेज में हमारा Sliding Filament Theory जो है वो कंप्लीट होता है। बहुत ही आसान शब्दों में मैंने यहाँ पे लिख रखा है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं रेस्ट। रेस्ट क्या है उसको देखते हैं। यहाँ पर रेस्ट, नो नर्व इम्पल्स, कोई तंत्रिका का संवेग नहीं होता है, ब्रेन से कोई भी सिग्नल नहीं आता है। ठीक है, मतलब अभी क्या है, रेस्ट की पोजीशन है तो उसमें ब्रेन से किसी भी प्रकार का सिग्नल अभी नहीं आ रहा है। उसके बाद क्या होता है, पॉइंट नंबर टू यहाँ पर कहता है मायोसिन अनचार्ज एटीपी क्रॉस ब्रिज दूर दूर रहते हैं। अभी जो एटीपी क्रॉस ब्रिज हैं वो कहाँ होते हैं, दूर दूर रहते हैं, मतलब एक दूसरे से दूर रहते हैं। मतलब एक इधर है तो एक इधर है, वो एक दूसरे से अभी क्या है, दूर दूर रहेंगे, अभी कपलिंग पोजीशन में नहीं आएंगे, मतलब एक पास दोनों नहीं आएंगे, अभी दूर दूर रहेंगे। उसके बाद तीसरा पॉइंट क्या कहता है यहाँ पर, कैल्शियम सार्कोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम में एकत्रित रहता है। कैल्शियम का एकत्रित रहता है, सार्कोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम में एकत्रित रहता है। उसके बाद चौथा यहाँ पे पॉइंट आपका कहता है कि एच जोन दिखाई देता है, जेड लाइन दूर दूर रहती हैं और एक्टिन और मायोसिन अनकपलिंग पोजीशन में रहते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि अन, जो एक्टिन और मायोसिन है वो अनकपलिंग पोजीशन में मतलब दूर दूर रहेंगे, एक यहाँ रहेगा तो मान के चलिए एक यहाँ रहेगा, ठीक है। ये अनकपलिंग पोजीशन हो गई, मतलब दूर दूर। कपलिंग पोजीशन का मतलब है एक, एक दूसरे के पास पास में वो कपलिंग पोजीशन है। आगे अभी समझेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। अभी क्या है कि जो एक्टिन और मायोसिन है वो अनकपलिंग पोजीशन के अंदर आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा। उसके बाद दूसरा पॉइंट हम पढ़ेंगे एक्सिटेशन ऑन और कपलिंग, इसको हम पढ़ेंगे, इसको देखते हैं। A nerve impulse is generated from brain. अब ब्रेन में एक नर्व इम्पल्स क्या होती है, जनरेट होती है। हमारे आगे देखते हैं हम, <clears throat> आगे देखते हैं दूसरा पॉइंट। हमारे ब्रेन से सिग्नल आता है जो कि एसिटाइलकोलाइन नामक एक एक्सिटरी न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज़ करता है, जो कि आगे जाकर कैल्शियम आयन को रिलीज़ करता है। आगे देखते हैं, कैल्शियम आयन अनचार्ज एटीपी को चार्ज करता है। अभी एटीपी कहाँ थे, अनचार्ज थे, अब उनको वो चार्ज करता है, कैल्शियम जो है वो चार्ज करता है। पॉइंट नंबर तीन हम देखते हैं कॉन्ट्रेक्शन। उसके अंदर क्या होता है, मांसपेशी की तरफ तंत्रिका संवेग क्रिया करने के लिए आता है एक्शन पोटेंशियल। एक्शन पोटेंशियल के कारण सार्कोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम में से कैल्शियम बाहर निकलता है, myosin ATP cross bridge charge हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो एटीपी ब्रिज है, क्रॉस ब्रिज है, वो चार्ज हो जाते हैं। एक्टिन और मायोसिन एक दूसरे की तरफ आकर्षित होकर खींचते हैं और एक्टोमायो का मायोसिन का रूप लेते हैं, ठीक है। अभी कहाँ थे वो एक्टिन और मायोसिन, दूर दूर थे, अब क्या हो गया, चार्ज होकर के वो आपस में खींच रहे हैं, ठीक है। और खींचने के बाद वो कौन सा रूप लेते हैं, एक्टोमायोसिन का रूप ले लेते हैं, जो जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लिखते हैं ए प्लस एम, इस तरह से ए एम, ठीक है। आगे देखते हैं, एटीपी टूट कर A D P plus P I द्वारा ऊर्जा प्रदान करता है, जिसको मायोसिन एटीफेस, ठीक है, कहते हैं। मांसपेशी कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। अब यहाँ पर क्या है, जो मांसपेशी है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी, एक्टिन और मायोसिन कपलिंग पोजीशन में आ जाते हैं। मैंने बताया था अभी दूर दूर थे, तो अब फिर यहाँ दूर दूर थे, फिर वो कपलिंग पोजीशन में आ जाते हैं। उसके बाद हमारा है चौथा पॉइंट जो है इसमें रिचार्जिंग। मायोसिन क्रॉस ब्रिज एक सेकेंड में लगभग हज़ार बार ऐसा एक्टोमायोसिन बॉन्ड बनाते हैं जिससे मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है, जिसके लिए एटीपी रिचार्ज एटीपी रिचार्ज होकर उसे बार बार बॉन्ड टूटने के बाद नया बॉन्ड बनाने के लिए एनर्जी प्रोवाइड करता है। आप किस प्रकार की एक्टिविटी कर रहे हैं यह उस पर निर्भर करता है कि वह एरोबिक सिस्टम है या एनारोबिक सिस्टम, उस पर एटीपी उस उस प्रकार एटीपी उस पर निर्भर करता है। मतलब आप कौन सी एक्टिविटी कर रहे हैं, एरोबिक एक्टिविटी कर रहे हैं या एनारोबिक एक्टिविटी कर रहे हैं, तो उसके ऊपर जो एटीपी है वो निर्धार निर्धारित होता है या तो उस पर निर्भर करता है। ठीक है, चौथा पॉइंट, पांचवा पॉइंट हम अपना यहाँ पर देखते हैं, रिलैक्सेशन। तंत्रिका के संवेग एक <clears throat> तंत्रिका के संवेग रुक जाते हैं, ब्रेन से सिग्नल आना बंद हो जाता है। तो रिलैक्सेशन की प्रक्रिया में यहाँ पे क्या होगा कि तंत्रिका से जो संवेग अभी तक आ रहे थे वो तंत्रिका से संवेग आना बंद हो जाते हैं, मतलब ब्रेन से किसी भी प्रकार सिग्नल नहीं आता है। ठीक है, कैल्शियम निकल कर निकल कर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में वापस प्रवेश कर जाता है। एक्टिन मायोसिन बॉन्ड टूट जाता है, जो एक्टिन और मायोसिन का जो बॉन्ड था वो टूट जाता है और एक्टिन मायोसिन अनकपलिंग पोजीशन में आ जाते हैं, क्योंकि जो मसल्स थी वो कॉन्ट्रैक्ट हो चुकी है। ठीक है, ये हमारा रिलैक्सेशन फेज यहाँ पर आता है। मैंने पांच फेज आपको बताए थे, वो पांच फेज यहाँ पर पूरे हो गए। अब हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन ऑफ मसल्स, इसके बारे में पढ़ते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मांसपेशियों की बनावट फाइबर के आधार पर रहती है। मांसपेशियों द्वारा क्रिया करने के लिए या बल लगाने के लिए फाइबर का प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं, मांसपेशी लंबी व सिलेंडर के आकार की होती है, वह कमज़ोर होती है तथा जो छोटी व चौड़ी होती हैं वह मजबूत होती हैं। क्लासिफिकेशन देखते हैं मसल्स के, तो पहला हमारा है यहाँ पर फ्यूजीफॉर्म, जिसको हम स्पिंडल फॉर्म या बेनल आकार की भी मांसपेशी के नाम से जानते हैं। दूसरा हमारा है पीनीफॉर्म, और इसको फेदर लाइक भी कहते हैं, मतलब चिड़िया के पंख के आकार की जो मांसपेशियाँ होती हैं वो। ठीक है, और पहली वाली हमारी बेलन के आकार की मांसपेशियाँ। ठीक है, ये दो होती हैं, फ्यूजीफॉर्म और पीनीफॉर्म। और पीनीफॉर्म को हम तीन भागों में बांटते हैं, यूनिपीनीफॉर्म, बाई पीनीफॉर्म और मल्टी पीनीफॉर्म। तो आपको दो चीज़ ध्यान रखनी है जब क्लासिफिकेशन ऑफ मसल्स के पढ़ेंगे, तो दो चीज़ ध्यान रखनी है, दो टाइप की हैं, कौन सी हैं, फ्यूजीफॉर्म और पीनीफॉर्म। ठीक है, पीनीफॉर्म को तीन भागों में बांटा गया है, यूनिपीनीफॉर्म, बाई पीनीफॉर्म और मल्टी पीनीफॉर्म। और भी हैं, उनको हम आगे देखेंगे। ठीक है, सबसे पहले और हाँ हमारी तीसरी है यहाँ पर ट्रायंगुलर और फैन शेप्ड मसल, मतलब तिकोने, तिकोनी तथा हाथ के हाँक हाँकने वाले पंख के समान, मतलब जो जो पंखा होता है घरों में होता है, जो हाथ से हाँका जाता है, ठीक है, तिकोना पंखा जो होता है उसके आकार की, मतलब फैन शेप्ड के आकार की यहाँ पर होती है ट्रायंगुलर। फिर होती है लॉन्गिट्यूडनल, मतलब रिबन के आकार की। ठीक है, पांचवी हमारी होती है क्वाड्रिलेटरल, मतलब चौकोर जो होती है वो। सबसे पहले हम यहाँ पे पढ़ेंगे फ्यूजीफॉर्म। ठीक है, यह मांसपेशी बीच में गोल तथा दोनों सिरों पर पतली दिखाई देती है। इस प्रकार की मांसपेशी लंबी, छोटी, मोटी व पतली होती है। आकार में यह मांसपेशी बेलन के आकार की होती है। कौन कौन सी होती है उसको बताते हैं हम यहाँ पे।
हम एग्जाम्पल में पहले आपको डायग्राम यहाँ पे हम दिखा देते हैं। कुछ इस तरह की मसल्स आपको दिखाई देगी, जिसमें इधर उधर पतली रहेगी और बीच में वो मसल्स मोटी दिखाई देगी। ठीक है, ये स्पिंडल के आकार की होती है, मतलब बेलन के आकार की यही मांसपेशी होती है। ठीक है, कौन कौन सी होती हैं? ब्रोकोलिस इसके अंदर होती है, मतलब बाइसेप्स मांसपेशी के पास ये स्थित रहती है ब्रोकोलिस। और रेडियोलिस ये कहाँ होती है? ये रेडियस हड्डी से जुड़ी हुई रहती है। ठीक है, एग्जाम्पल में दो चीज़ें आती हैं इसके अंदर। चलिए आगे चलते हैं, अब देखते हैं पीनीफॉर्म। ये मांसपेशी देखने में चिड़िया के पंख के आकार की होती हैं, जिसमें तंतु टेंडन के साइड में तिरछे निकले रहते हैं। इस प्रकार की दिखाई देने वाली मांसपेशी को तीन प्रकार <clears throat> तीन प्रकार में बांटा गया है। देखिए वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई पड़ेगी, जो मांसपेशी होगी वो इस तरह से, पीनीफॉर्म जो यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं वो इस तरह से आपको दिखाई देगी, चिड़िया के पंख के आकार की। ठीक है, जो तीन भागों में बांटा गया कौन को, सबसे पहला है हमारा यूनिपिनीफॉर्म। इसमें फाइबर टेंडन के एक तरफ ही रहते हैं, जो फाइबर होते हैं वो टेंडन के एक तरफ रहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम पढ़ते हैं टीबियलिस पोस्टीरियर। ठीक है, टीबिया हड्डी के पीछे होती है, और सेमी मेम्ब्रेनियस, ये दो हड्डी इसके दो जो है वो एग्जाम्पल इसके अंदर आपको दिखाई देते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। दूसरा हमारा है बाईपिनीफॉर्म। इस मांसपेशी में फाइबर टेंडन के दोनों तरफ रहते हैं। उसमें उसमें क्या था, देखिए अब समझ लीजिएगा, यूनिपिनीफॉर्म में क्या था, इसमें फाइबर टेंडन के एक तरफ थे, ठीक है, एक ही तरफ थे। और बाईपिनीफॉर्म में क्या है, इस मांसपेशी में फाइबर टेंडन के दोनों तरफ होते हैं। ठीक है, अंतर समझिएगा, यूनिपिनीफॉर्म में एक तरफ, बाईपिनीफॉर्म में दोनों तरफ। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर हम देखते हैं रेक्टस फिमोरिस, मतलब जांघ की हड्डी पर चढ़ी हुई जो होती है, ठीक है, उसको बाईपिनीफॉर्म कहते हैं। तीसरा हमारा है मल्टीपिनीफॉर्म। ठीक है, मल्टीपिनीफॉर्म, इसमें एक ही जगह से कई टेंडन निकले रहते हैं और उन पर फाइबर द्वारा पंख की आकृति बनी रहती है, जैसे हमारी जो डेल्टॉइड मसल्स है वो, आप जब देखेंगे उसको डायग्राम में तो वो कुछ इसी प्रकार की दिखाई देगी आपको। फिर तीसरी जो हमारी थी वो है ट्रायंगुलर। यह मांसपेशी मोटी होती है जो तिकोने आकार की दिखाई देती है, जिसमें तंतु एक जगह से शुरू होकर फैलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर ट्रेपीजियस, जो पीठ के पीछे गर्दन के पास की जो मांसपेशी होती है उसको ट्रेपीजियस बोलते हैं। आपको बॉडी बिल्डर्स ज़्यादातर बॉडी बिल्डर्स में मतलब दिखेगी जब बॉडी बिल्डर्स रहते हैं, सभी में है ट्रेपीजियस मसल तो सभी में है, पर जब भी बॉडी बिल्डर मतलब बिल्डिंग शो में जाते हैं, मतलब कोई भी ऐसे बॉडी बिल्डिंग के कार्यक्रम में जाते हैं तो वो शो करते हैं, पूरी मसल्स को दिखाते हैं, तो वहाँ पर आपको ज़रूर देखने को मिलेगी ट्रेपीजियस मसल्स। ठीक है, फिर हमारे पास है दूसरी है पेक्टोरलिस मेजर, वो छाती के पास, जिसको हम थ्रोइंग मसल्स के नाम से भी हम जानते हैं, ठीक है, पेक्टोरलिस मेजर, और फिर एक माइनर भी होती है। फिर ग्लूटियस मीडियस, जो कि कूल्हे की हड्डी होती है, वहीं के पास आपको दिखाई देगी ग्लूटियस मैक्सिमस मसल्स, ठीक है, कूल्हे के पास। चलिए आगे चलते हैं, लॉन्गिट्यूडनल, उसको देख लेते हैं। ये मांसपेशी लंबी तथा रिबन जैसी होती हैं, जिसमें फाइबर एक दूसरे के समांतर होते हैं। कौन कौन से होते हैं? सार्टोरियस, मतलब जांघ के पास की मांसपेशी, ठीक है। और दूसरी जो है रेक्टस एब्डोमिनिस, पेट के बीच की सीधी मांसपेशी, ठीक है, ये लॉन्गिट्यूडनल के अंदर आती हैं। चलिए आगे देखते हैं, क्वाड्रिलेटरल, इसको देख लेते हैं। ये मांसपेशी चौकोर और मोटी होती हैं, इसके भी तंतु आपस में समांतर होते हैं, जैसे रोम्बॉइड गर्दन के पीछे वाली मांसपेशी। चलिए आगे देखते हैं अब हम मांसपेशी पर अभ्यास के प्रभाव, ठीक है, effect and exercise in muscles. तो कुछ पॉइंट मैंने लिख रखे हैं, उनको देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। मांसपेशी की संरचना में बदलाव, सबसे पहला बदलाव आता है। अगर हम कोई अभ्यास कर रहे हैं मसल्स के ऊपर, सबसे पहला बदलाव आएगा कि मांसपेशी की संरचना में बदलाव आएगा। दूसरा है मांसपेशी के आकार में बदलाव आता है, मांसपेशी का जो शेप है, साइज है, वो भी चेंज हो जाता है, ठीक है। मांसपेशी की ताकत में वृद्धि, जो स्ट्रेंथ रहती है मसल्स की, वो बढ़ जाती है, ताकि हम ज़्यादातर जो भी एक्टिविटी है लंबे समय तक कर सकें, ठीक है, ज़्यादातर एक्टिविटी को हम इन्वॉल्व हो सकें, कर सकें, तो जो मसल्स की जो ताकत है वो भी बढ़ जाती है यहाँ पर, ठीक है। फिर क्या है, हमारी मांसपेशियों की सहनशीलता में वृद्धि होती है, जो है इंड्योरेंस है, मस्कुलर इंड्योरेंस है, वो भी आपका इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है, ताकि जो आपकी जो मांसपेशी है वो काफ़ी समय तक किसी भी एक्टिविटी को कर सकती है बिना थके, ठीक है। फिर है रासायनिक बदलाव, आपके अंदर रासायनिक बदलाव देखने को मिलते हैं, ठीक है। फिर उसके अंदर मांसपेशियों की क्षमता में वृद्धि, जो मांसपेशी की क्षमता है, कैपेसिटी, वो भी बढ़ जाती है। गति में वृद्धि हो जाती है, मांसपेशियों की जो गति है उसमें भी वृद्धि हो जाती है। मांसपेशियों में एटीपी सीपी की मात्रा लगभग 25% जो होती है वो बढ़ जाती है। आखिरी पॉइंट है, मांसपेशियों में ग्लाइकोजन के एकत्रित होने की मात्रा बढ़ जाती है, ठीक है। ये हमारे कुछ पॉइंट थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अब हम आगे पढ़ेंगे muscular function group action of muscles, उसको देखते हैं, जिसके अंदर एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट के बारे में हम पढ़ेंगे, जो कि बहुत ही यहाँ पर लोगों को कन्फ्यूजन रहती है, पर बहुत ही महत्वपूर्ण है और आसान शब्द में हम यहाँ पर अच्छे से समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम समझेंगे यहाँ पर एगोनिस्ट क्या चीज़ है, ठीक है। इसे मूवर भी कहा जाता है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे मूवर और इसे प्राइम मूवर भी कहते हैं। ये दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट है और हमेशा एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि मूवर मसल्स के नाम से किसे जाना जाता है या प्राइम मूवर मसल्स से किसे किसे जाना जाता है, ठीक है। ये आप याद रखिएगा, एगोनिस्ट को ही हम मूवर और प्राइम मूवर के नाम से जानते हैं।
ठीक है, इसे मूवर भी कहा जाता है। यह वह मांसपेशी होती है जो किसी गति को करने के, करने के लिए मुख्य भूमिका अदा करती है। मोमेंट के दौरान यह मांसपेशी छोटी होती है। मान के चलिए आपके हाथ में एक डंबल्स है, आप बाइसेप्स लगा रहे हैं, जैसे ही डंबल्स को आप ऊपर ले जाते हैं, अपने शोल्डर के पास लेके जाते हैं, तो आपकी बाइसेप्स, बाइसेप्स मसल जो है वो क्या हो जाती है, छोटी हो जाती है। तो वहाँ पर क्या है, वो एगोनिस्ट है, ठीक है। और जो ट्राइसेप्स है वो क्या हो जाती है, वो आपकी एकदम लंबी मसल्स हो जाएगी, ठीक है। जो ट्राइसेप्स है वो लंबी हो जाएगी, जो बाइसेप्स छोटी हो जाएगी, तो बाइसेप्स छोटी होगी उसको एगोनिस्ट बोलेंगे, और ट्राइसेप्स मसल्स को अब वहाँ पर एंटागोनिस्ट कहते हैं। ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, एंटागोनिस्ट को समझते हैं। जो मूवर मांसपेशी के विपरीत गति करती है उसे हम एंटागोनिस्ट मांसपेशी कहते हैं। मैंने सेम आपको बाइसेप्स और ट्राइसेप्स मसल्स का एग्जाम्पल यहाँ पर दिया, वो एकदम फिट एग्जाम्पल है इसके अंदर और आपको समझने के लिए भी, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं कि एल्बो फ्लेक्शन के दौरान बाइसेप्स मसल्स एगोनिस्ट है तथा ट्राइसेप्स मसल एंटागोनिस्ट है, जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल में यहाँ पर बताया, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। एगोनिस्ट तथा एंटागोनिस्ट मसल्स के एक्शन को, कोऑर्डिनेशन को, मतलब जब एक्शन का जो कोऑर्डिनेशन होता है उसको क्या कहते हैं, रेसिप्रोकल इनर्वेशन इनहिबिलेंस कहते हैं उसको, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तीसरा हम देखते हैं स्टेबलाइजिंग, ये भी इसके अंदर आता है, स्टेबलाइजिंग भी इसके अंदर ही आती है। एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट पे तीसरा होता है स्टेबलाइजिंग। इन मांसपेशियों का कार्य होता है मोमेंट को होल्ड करना, ठीक है। जो स्टेबलाइजिंग है उसका क्या काम है, इन मांसपेशियों का कार्य होता है मोमेंट को होल्ड करना। फिर चौथा हमारा आता है फिक्सेटर, इसको भी देख लेते हैं। कुछ मोमेंट में ऐसी मसल्स भी होती हैं जो एगोनिस्ट मसल्स की अनवांटेड मोमेंट को होने से रोकती हैं, उन्हें फिक्सेटर्स कहते हैं, ठीक है। पांचवा एक और यहाँ पर है न्यूट्रलाइजर्स, जो किसी मोमेंट्स के अलावा उन जॉइंट्स में होने वाली बाकी मोमेंट्स को रोकती है, उसे क्या कहते हैं, न्यूट्रलाइजर्स कहते हैं। आज की हमारी वीडियो यहीं पे समाप्त हो, होती है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।